क्या चलते फिरते हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं? आइए जानते हैं। हनुमान जी को संकट मोचन के नाम से भी जाना जाता है। मान्यताओं के अनुसार नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करने से भगवान जल्दी प्रसन्न होते हैं। इसका पाठ करने से भक्तों के संकट दूर होते हैं और उनकी सभी मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं। साथ ही इसका पाठ सही तरीके से करना फलदायक माना जाता है। आइए जानते हैं कि क्या चलते वक्त भी हनुमान चालीसा पढ़ी जा सकती है। हनुमान चालीसा पढ़ते वक्त मन और शरीर दोनों को साफ रखना चाहिए। इसके लिए स्नान करने के बाद ही हनुमान चालीसा का पाठ करना अच्छा माना जाता है। हनुमान चालीसा का पाठ करते समय घर या मंदिर में हनुमान जी की प्रतिमा के सामने बैठ जाएं और मन में अच्छे विचार लाते हुए हनुमान जी का स्मरण करते हुए उनका पाठ करें। हिंदू मान्यताओं के अनुसार हनुमान चालीसा का पाठ मंगलवार के दिन करना शुभ माना जाता है, लेकिन इसे आप किसी भी दिन या फिर समय पढ़ सकते हैं। कहा जाता है कि चलते फिरते भी हनुमान चालीसा का पाठ किया जा सकता है। इसके अलावा आप बैठते उठते या लेटे हुए भी हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। हनुमान चालीसा का पाठ करना बहुत ही पवित्र काम है, इसलिए शमशान या फिर शौचालय में इसका पाठ करना नहीं चाहिए। वहीं शराब का सेवन करने वाले इसका स्मरण करने से बचें। महिलाएं भी हनुमान चालीसा का पाठ कर सकती हैं, लेकिन उन्हें हनुमान जी को छूने की इजाजत नहीं होती है, क्योंकि हनुमान जी ब्रह्मचारी थे। हनुमान चालीसा का पाठ करने से व्यक्ति का आत्मविश्वास बढ़ता है और पाठ करने के बाद हनुमान जी को सिंदूर और प्रसाद जरूर अर्पित करें। हनुमान चालीसा का पाठ आप किसी भी समय सच्चे मन से कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जरूर लिखें।